जम्मू कश्मीर के कुलगाम के हादीगाम गाँव में आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ चल रही है। बुधवार रात से शुरू हुआ एनकाउंटर गुरुवार सुबह तक जारी रहा। अभी तक किसी के भी मारे जाने की खबर नहीं आई है। सुरक्षा बलों को हादीगाम गाँव आतंकियों के छिपे होने की सूचना मिली थी। इसके बाद सर्च ऑपरेशन चलाया गया। इसी दौरान छिपे आतंकियों ने जवानों पर फायरिंग की। इसके बाद से ही एनकाउंटर जारी है। Jammu Kashmir police, central reserve police force और आर्मी मौजूद है। सुरक्षा बलों ने इलाके की घेराबंदी कर ली है। किसी को भी आने जाने की अनुमति नहीं है। जानकारी के अनुसार दो तीन आतंकी के छिपे होने की सूचना मिली है। हालाँकि आधिकारिक रूप से इसकी पुष्टि नहीं हो पाई है।